Hello friends, welcome back to crazytronics. पिछले वीडियो में हमने servo motor के बारे में देखे थे और इस वीडियो में हम arduino के साथ में servo motor को इंटरफेस करेंगे। तो आप जैसा कि देख सकते हैं, servo motor कुछ इस तरह से दिखती है। इसके ऊपर में यहाँ पर आउटपुट शाफ्ट लगा रहता है और इसमें तीन वायर लगे रहते हैं। पहला वायर ग्राउंड से कनेक्ट होता है, दूसरा वायर 5 वोल्ट की सप्लाई से कनेक्ट होता है और तीसरा वायर सिग्नल पिन के लिए रहता है, जिसमें कि पी डब्ल्यू एम सिग्नल दिया जाता है। अब इस servo motor को हम arduino के साथ में इंटरफेस करेंगे। सबसे पहले मैं arduino ले लूँगा और इसके बाद मैं servo motor लूँगा और servo motor की सिग्नल पिन को arduino की पी डब्ल्यू एम पिन से कनेक्ट कर दूंगा और इसके बाद मैं servo motor की वी सी सी पिन को arduino की 5 वोल्ट की पिन से कनेक्ट कर दूंगा और इसी तरह से servo motor की ग्राउंड पिन को arduino की ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर दूंगा। तो हमने यहाँ पर servo motor को arduino के साथ में कनेक्ट कर दिए हैं। अब बारी आती है प्रोग्रामिंग की। फ्रेंड्स, यहाँ पर arduino का यूज़ करके servo motor को कंट्रोल करने के लिए दो मेथड है। तो पहली मेथड में हम for loop का यूज़ करते हैं और दूसरे मेथड में servo library का यूज़ करते हैं। तो इन दोनों मेथड के बारे में हम एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं for loop का यूज़ करके servo motor को कंट्रोल करने वाली मेथड के बारे में। यहाँ पर मैं आपको प्रोग्राम का एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। यहाँ पर मैंने सबसे पहले वॉइड सेटअप फंक्शन के अंदर पिन नंबर सिक्स को आउटपुट डिक्लेयर किया हूँ, जिससे कि हम servo motor में आउटपुट देंगे। और इसके बाद मैंने वॉइड लूप के अंदर एक इंटीजर डेटा टाइप वेरिएबल लिया हूँ जिसका नाम है आई। और इसके बाद मैंने for loop लगाया हूँ for i equals to zero, i less than और equals to one eighty, i plus plus. यहाँ पर हमने सबसे पहले आई को इनिशियलाइज किए है ज़ीरो से, और जब तक आई में स्टोर वैल्यू 180 तक नहीं हो जाती तब तक आई की वैल्यू इंक्रीज होगी बाय वन। और इसके बाद मैंने लिखा हूँ एनालॉग राइट सिक्स आई। तो इस तरह से servo motor की सिग्नल पिन पर ज़ीरो से लेकर 180 तक हर एक वैल्यू जाएगी, जिससे कि servo motor 180 डिग्री तक रोटेट होगी। और इसके बाद में सेकंड वाला for loop एग्जीक्यूट होगा और सेकंड वाले for loop में हमने आई को इनिशियलाइज किए है 180 से, और यहाँ पर हमने कंडीशन लिखी है आई ग्रेटर देन और equals to zero, i minus minus. इसका मतलब कि जब तक आई की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो जाती तब तक आई की वैल्यू डिक्रीमेंट होगी बाय वन। और इसके अंदर हमने लिखे हैं analogue write six I delay ten. तो इस तरह से जब ये पहला वाला for loop एग्जीक्यूट होगा तब servo motor का आउटपुट शाफ्ट ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री तक जाएगा, और जब ये सेकंड वाला for loop एग्जीक्यूट होगा तब servo motor का आउटपुट शाफ्ट 180 डिग्री से 0 डिग्री की पोजीशन पर जाएगा। और क्योंकि हमने इन दोनों for loop को वॉइड लूप के अंदर लिखे हैं, इसीलिए ये दोनों for loop कंटिन्यू एग्जीक्यूट होते जाएंगे।
अब मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल करके arduino में अपलोड कर लूँगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि servo motor का आउटपुट शाफ्ट ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री तक रोटेट होता है। तो इस तरह से हमने servo motor के आउटपुट शाफ्ट को for loop का यूज़ करके रोटेट किए हैं। अब इसके बाद हम सेकेंड वाली मेथड देखेंगे, जिसमें हम servo library का यूज़ करके servo motor को रोटेट करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको arduino आईडीई में स्केच में जाना है। स्केच में जाने के बाद आपको यहाँ पर इंक्लूड लाइब्रेरी पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको servo पर क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही servo पर क्लिक करेंगे, servo motor की लाइब्रेरी ऐड हो जाएगी। अगर आपको नहीं पता कि लाइब्रेरी क्या होती है तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे कि अगर आपने सी प्लस प्लस लैंग्वेज पढ़े होंगे तब उसमें भी हम कुछ लाइब्रेरीज़ को ऐड करते हैं। लाइब्रेरी एक ऐसा प्रोग्राम रहता है जिसमें कि कुछ फंक्शंस डिफाइन रहते हैं और इन फंक्शन का यूज़ हम डायरेक्टली प्रोग्राम में कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इन फंक्शन को प्रोग्राम में यूज़ करना चाहें तो हमें उसके पहले उस लाइब्रेरी को ऐड करना पड़ेगा जिस लाइब्रेरी में वो फंक्शन डिफाइन है, और इन फंक्शन का यूज़ करने से हमें प्रोग्राम लिखने में आसानी होती है। जैसे यहाँ पर हमने अभी servo motor की लाइब्रेरी ऐड की है, वैसे ही servo motor के कुछ फंक्शंस हैं जिसे हम अभी देखेंगे। फ्रेंड्स, लाइब्रेरी ऐड करने के बाद में मैं यहाँ पर लिखूँगा servo माई servo. यहाँ पर मैंने माई servo नाम से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया हूँ। आप चाहे तो कोई भी नाम से यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। अब आगे में हम जो भी servo motor के फंक्शंस लिखेंगे उसे हम इस ऑब्जेक्ट का यूज़ करके कॉल करेंगे। सबसे पहले मैं जाऊंगा वॉइड सेटअप के अंदर और वॉइड सेटअप के अंदर मैं लिखूंगा my servo dot attach six. यहाँ पर हमने अटैच फंक्शन का यूज़ करके arduino को ये बताया है कि servo motor की सिग्नल पिन arduino की पिन नंबर सिक्स से कनेक्ट है। अब इसके बाद मैं जाऊंगा वॉइड लूप फंक्शन के अंदर और वॉइड लूप के अंदर मैं लिखूंगा my servo dot write ninety delay one thousand, my servo dot write zero delay one thousand. तो जिस तरह से हम एनालॉग राइट फंक्शन का यूज़ करके एनालॉग आउटपुट दे रहे थे, तो उसी तरह से यहाँ पर my servo dot write function का यूज़ करके हम servo motor को रोटेट करवा रहे हैं। यहाँ पर मैंने सबसे पहले लिखा my servo dot write ninety, मतलब कि मैं यहाँ पर servo motor को 90 डिग्री रोटेट करवाना चाहता हूँ। और जब servo motor का आउटपुट शाफ्ट 90 डिग्री की पोजीशन पर आ जाएगा तब उसका आउटपुट शाफ्ट 90 डिग्री की पोजीशन पर एक सेकेंड तक रहेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर लिखा हूँ डिले 1000।
और फिर एक सेकेंड के बाद में servo motor का आउटपुट शाफ्ट वापस ज़ीरो डिग्री की पोजीशन पर चले जाएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर लिखा हूँ my servo dot right zero. और फिर इसी तरह से इसका जो आउटपुट शाफ्ट है वो ज़ीरो डिग्री की पोजीशन पर रहेगा एक सेकेंड के लिए। और क्योंकि मैंने my servo dot write function को वॉइड लूप के अंदर लिखा हूँ, इसीलिए ये फंक्शन एक के बाद एक एग्जीक्यूट होते जाएंगे। अब मैं इस प्रोग्राम को arduino में अपलोड कर लूँगा। तो आप जैसा कि देख सकते हैं servo motor का आउटपुट शाफ्ट एक सेकेंड के लिए 90 डिग्री की पोजीशन पर रहता है और फिर उसके बाद में ज़ीरो डिग्री की पोजीशन पर आ जाता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इस वीडियो में for loop का यूज़ करके और servo library का यूज़ करके servo motor को कंट्रोल किए हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए।
और अगर आप arduino की प्रोग्रामिंग को बेसिक से सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए thank you so much.